Hello guys, welcome to my channel. Radhe Radhe. ये शाम के करीब चार बजे का टाइम है। मैं गई थी थोड़ा सा बाहर घूमने के लिए और वहाँ से मुझे लेके आने थे थोड़ी सी नीम की टहनियाँ, क्योंकि सर्दियाँ स्टार्ट हो रही हैं और सर्दियाँ स्टार्ट होते ही हल्का सा सिर में डैंड्रफ हो जाता है। नीम के पानी से सिर धोने से काफ़ी राहत मिलती है। तो फिर इसके बाद मैं आ गई थी घर। बच्चों को खानी थी white sauce मैगी, तो यहाँ उसके लिए मैंने पानी बॉईल करने के लिए रख दिया था। अभी इसमें डाल दिया है थोड़ा सा ऑयल और थोड़ा सा नमक। अब इसे अच्छे से बॉईल कर लेंगे। ऐसा करने से वो चिपचिपी नहीं बनती है, थोड़ा खिली खिली बनती हैं। और ये देखिए पानी में बॉयल आने के बाद यहाँ मैंने टू पैक मैगी के डाल दिए हैं। अब इसे अच्छे से पकने के लिए छोड़ दिया है। थोड़ी ही देर में इसे चेक कर ले, अगर ये हाथ से आसानी से टूट जाती है, नाखून से हम इसे दबा के देखते हैं, ये आसानी से टूट जाती है, तो ये बन गई है। अब इसे एक स्ट्रेनर में निकाल कर साइड में रख लिया है और एक पैन में लिया है ऑयल। और इसके लिए सब्जियों को मैंने बारीक बारीक काट लिया है। बच्चे वैसे तो सब्जियां खाते नहीं हैं, लेकिन इस तरह का कुछ बनाते हैं, मैगी, pasta, पिज़्ज़ा, तो उसमें ही ढेर सारी सब्जियां खा लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने दो तरह की शिमला मिर्च और कॉर्न और लहसुन को बारीक बारीक काट लिया है। लहसुन को डालकर हल्का सा भून लेंगे और फिर उसके बाद सारी कटी सब्जियों को इसमें डाल देंगे। अब यहाँ डाल देंगे थोड़ा सा नमक और सब्जियों को थोड़ी सी देर के लिए पका लेंगे, ये हल्की सी सॉफ्ट हो जाएं। ज़्यादा भी नहीं पकाना है, हल्का सा उसमें कच्चापन होना चाहिए। ये देखिए थोड़ी ही देर में सब्जियां हल्की सी सॉफ्ट हो गई हैं, ज़्यादा बिल्कुल भी नहीं पकी है। अब इसे मैंने निकाल लिया है और उसी पैन में लिया है थोड़ा सा बटर। बटर मेल्ट होने के बाद अब यहाँ पे डाल देंगे दो चम्मच मैदा। अब हम यहाँ पर white sauce बनाएंगे और मैदा को यहाँ पर हल्का सा भून लेंगे, उसका कलर चेंज नहीं होना है बिल्कुल। मैदे को हमने हल्का सा ही भून लेना है और फ्लेम को बिल्कुल लो रखना है, नहीं तो ये एकदम से ज़्यादा भुन जाएगी। और यहाँ पर पहले हम थोड़ा सा दूध डालेंगे और यहाँ मेरी हेल्प मेरा बेटा प्रिंस कर रहा है, क्योंकि उसे ये चीज़ बनाने और खाने का शौक़ है, बना भी लेता है। और ये देखिए इसमें बिल्कुल भी लम्स नहीं है। अब यहाँ पर मैं एक गिलास के करीब और दूध डाल दूँगी।
और अब इसे गाढ़ा होने तक पका लेंगे। ज़्यादा गाढ़ा ना करें क्योंकि हमने इसमें मैगी और सब्जियाँ भी डालनी है। अब यहाँ पर ये पहले से काफ़ी गाढ़ा हो चुका है। अब यहाँ डाल देंगे नमक। नमक ध्यान से डालें क्योंकि हमने मैगी को बॉयल किया था तब भी नमक डाला था और सब्जियों में भी हमने नमक डाला था, तो बिल्कुल ध्यान से यहाँ पर नमक डालें, नहीं तो तेज़ हो जाएगा। और डालेंगे आधा चम्मच के करीब काली मिर्च, इससे बड़ा ही अच्छा टेस्ट आता है। अच्छे से मिक्स कर देंगे। डालेंगे कुछ हर्ब्स, ऑर्गेनो और चिल्ली फ्लेक्स, पिज़्ज़ा सीजनिंग, और इसे भी अच्छे से मिक्स कर देंगे। और जो भी सब्जियां हमने बॉईल करके रखी हैं उसे इसमें डाल देंगे। और अब यहाँ पर मैगी भी डाल देंगे। बच्चों को ये चीज़ें बड़ी ही पसंद आती है और शाम के टाइम तो कुछ ना कुछ वो डिमांड करते ही हैं, तो बाहर से लाने से अच्छा है घर पर ही इन्हें कुछ बना कर दिया जाए। ये देखिए अब यहाँ पर मैगी भी इसमें मैंने डाल दी है और अब इसे बिल्कुल अच्छे से मिक्स कर देंगे। अच्छे से मिक्स करने के बाद ऊपर से मैंने डाल दिया है मोजरेला चीज़। आपके पास किसी भी तरह का चीज़ हो वो आप ऊपर से डाल सकते हैं। और चीज़ डालने के बाद इसे ढककर बिल्कुल लो फ्लेम पर एक मिनट के लिए पकने के लिए छोड़ देंगे। ये देखिए यहाँ पर चीज़ भी अच्छे से मेल्ट हो गया है। White sauce चीज़ी मैगी बनकर तैयार है। इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा लगता है, आप भी इसे ज़रूर ट्राई करना। और इसके बाद मैंने शुरू कर दी थी रात के खाने की तैयारी। यहाँ पर दूध भी मैंने बॉईल करने के लिए रख दिया है और सब्जी भी बनाने के लिए कढ़ाई यहाँ पर रख दी है। अगर आपको देरी हो गई है तो आप जल्दी से अपने काम कैसे करें, तो उसके लिए कभी भी सब्जियों को पहले चॉप करने ना बैठें। आप साथ साथ सब्जियों को चॉप करते रहें और बनाते रहें। ये देखिए मैंने पहले ऑयल डालकर गर्म होने के लिए रख दिया था और साथ में प्याज को चॉप कर लिया था। ऑयल गर्म हुआ तब तक मैंने प्याज को चॉप कर लिया और प्याज हल्के ब्राउन हुए तब तक मैंने टमाटर को चॉप कर लिया। ये लहसुन मिर्ची का एक पेस्ट है जिसे मैं हमेशा बना के रखती हूँ। और अब यहाँ पर प्याज भी ब्राउन हो गए हैं। यहाँ पर हल्दी, गरम मसाला जो अपने बेसिक से मसाले डालते हैं वो सब डाल देंगे, अच्छे से मिक्स कर देंगे। और लहसुन हरी मिर्च का पेस्ट जो मैंने बना के रखा था, इस तरह से बनाने से खाना बनाना बड़ा ही इजी हो जाता है। और इसके बाद यहाँ पर मैंने टमाटर भी चॉप करके रख लिए थे, अब इसे भी डाल देंगे। मैंने किसी भी सब्जी को पहले नहीं काट के रखा है क्योंकि मुझे देर हो गई थी और उसके बाद मुझे जल्दी से खाना बनाना था। डाल देंगे सूखा धनिया और नमक, ढककर टमाटर के पकने तक पका लेंगे। जब तक टमाटर पकते हैं तब तक हम यहाँ पर आलू को कट कर लेंगे। और ये देखिए टमाटर भी पक गए हैं। अब यहाँ पर हम आलू को डाल देंगे, अच्छे से मिक्स कर देंगे और इसे भी पकने के लिए छोड़ देंगे। इसे हम सिर्फ दो मिनट के लिए पकाएंगे, उसके बाद हम इसमें बैंगन डालेंगे। और यहाँ पर ये भी मैंने कट करके नहीं रखे थे। जब तक दो या तीन मिनट के लिए आलू पकते हैं तब तक हम मैं यहाँ इन्हें काट लूँगी। और ये देखिए दो से तीन मिनट के लिए आलू पका लिए हैं क्योंकि आलू देर से पकता है और बैंगन जल्दी पक जाते हैं। और यहाँ इसे डालकर अच्छे से मिक्स कर दिया है और अब इसे भी ढककर सब्जी को पकने के लिए छोड़ देंगे। मैंने किसी भी और बीच में मुझे जब भी टाइम मिला मैं उसके साथ साथ बर्तन भी यहाँ साफ़ करती जा रही हूँ क्योंकि रात को मैं डिश वॉशर में बर्तन नहीं लगाती हूँ। और यहाँ पर सब्जी बन रही है, सब्जी को यहाँ पर मैं बीच में चलाती रहूँगी और इसके साथ साथ मैंने यहाँ पर आटा भी लगा लिया है। ये देखिए सब्जी बनकर तैयार है। अब यहाँ पर डालेंगे कसूरी मेथी, काली मिर्च। ये देखिए अगर आपको देरी होती है तो आप एक साथ मल्टीटास्किंग करके अपना काम बड़ी ही आसानी से कर सकते हैं। अगर मैं यहाँ पर सब्जियों को पहले चॉप करती और फिर उसके बाद सब्जी बनाती तो उसमें बहुत टाइम लग जाता है। यहाँ मैंने सारे काम साथ साथ किए हैं, सब्जी भी बन गई, आटा भी लग गया और बर्तन भी साथ साथ धुल गए। तो और यहाँ पर मैंने रोटियाँ भी बना ली हैं। हो गए ना सारे काम साथ साथ। इस तरह से आप अपने काम को बिल्कुल जल्दी से कर सकते हो। ये देखिए Aloo baingan ki sabji, रोटी और लस्सी या दही के बगैर तो काम ही नहीं चलता। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं और मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिर मिलते हैं एक नई वीडियो नई वीडियो के साथ। बाय।